नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सूखे से जूझ रहे किसान को राहत पहुंचाने की रणनीति पर होगी चर्चा। Jharkhand में सूखे को लेकर बुधवार तक सभी जिलों से रिपोर्ट मुख्यालय को भेजनी थी। इसमें इस बात की समीक्षा भी हो जाएगी कि राज्य में कितनी बारिश हुई है और कितने खेतों में धान की फसल लगाई गई। Jharkhand में इस साल भी औसत से बहुत कम बारिश हुई है। कई जिलों में 30 से 40 फीसदी तक भी बारिश नहीं हुई। बता दें, बारिश के आकलन को लेकर सरकार ने 15 अगस्त तक की डेडलाइन तय की थी। इसमें यह तय किया गया था कि स्वतंत्रता दिवस तक इस बात को देखा जाएगा कि राज्य में कितनी बारिश होती है। कहा गया था कि इसी आधार पर आगे की रणनीति बनाई जाएगी। इसके लिए सभी जिले के जिला पदाधिकारियों को पहले ही निर्देश दे दिए गए थे। उन्हें जिले में सूखे की स्थिति का आकलन करने को कहा गया था। रिपोर्ट 15 अगस्त तक सरकार को भेजने का आदेश दिया गया था। सभी जिलों से रिपोर्ट कृषि विभाग को मिलने के बाद सरकार सूखे को लेकर अपनी रणनीति तैयार करेगी। माओवादी हमले में शहीद पलामू का लाल पंच तत्व में विलीन। पश्चिमी सिंहभूम जिले में हुए माओवादी हमले में शहीद हुए Jharkhand जगुआर के सब इंस्पेक्टर अमित कुमार तिवारी पंच तत्व में विलीन हो गए। बुधवार सुबह उनके पैतृक गांव पलामू के तोलरा में राजकीय सम्मान के साथ अमित कुमार तिवारी का अंतिम संस्कार किया गया। इस दौरान पलामू के सांसद Vishnu Dayal Ram, IG Rajkumar Lakra, SP, SSP, SDPO समेत हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए। इससे पहले अमित कुमार का पार्थिव शरीर मंगलवार देर रात करीब दो बजे तोलरा गांव स्थित उनके घर पहुंचा था। शहीद के अंतिम दर्शन के लिए रात से ही काफ़ी संख्या में लोगों की भीड़ उमड़ लगी थी। पार्थिव शरीर घर पर आते ही परिजन रोने लगे। वहां मौजूद सभी की आंखें नम हो गई। यहां तक कि पार्थिव शरीर के साथ आए पुलिस पदाधिकारी और जवान भी काफ़ी भावुक हो गए थे। Jharkhand में तीन दिनों तक बारिश के आसार। पिछले 24 घंटे में राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हुई है, जबकि कहीं-कहीं भारी वर्षा भी दर्ज की गई। राज्य में मानसून की गतिविधि कमजोर रही है। सबसे अधिक वर्षा नवासी पॉइंट चार मिलीमीटर बोलबा सिमडेगा में दर्ज की गई। वहीं सबसे अधिक उच्चतम तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस गोड्डा में, वहीं सबसे कम न्यूनतम तापमान तेईस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस चाईबासा में दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने आज भी राज्य के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई है। कुछ जिलों में तीन दिनों तक भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य के कई स्थानों पर आज गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी, जबकि राज्य के दक्षिणी भागों पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं सत्रह और अठारह अगस्त को राज्य में लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जा की बारिश होगी।
सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन आज से। Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए आज 16 अगस्त से ऑनलाइन आवेदन जमा होगा। 15 सितंबर के मध्यरात्रि तक आवेदन किया जा सकेगा। इससे पहले यह आवेदन 8 अगस्त से शुरू होना था, लेकिन जेएसएससी ने इसकी परीक्षा के आवेदन की तिथि बढ़ा दी थी। बता दें, इस बाबत आयोग के परीक्षा नियंत्रक के हस्ताक्षर से आवश्यक सूचना जारी की गई। सूचना में कहा गया है कि 17 सितंबर की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 19 सितंबर की मध्य रात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। बाबूलाल ने हेमंत सोरेन पर साधा निशाना, कहा बेदाग है तो भागे नहीं। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी बतौर प्रदेश अध्यक्ष पहली बार प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान सीएम हेमंत सोरेन पर जमकर निशाना साधा, कहा कि अगर सीएम बेदाग है तो भागे नहीं, ईडी के सवालों का सामना करे। कहा कि राज्य को सत्ता संपोषित भ्रष्टाचार से मुक्त कराने के उद्देश्य से संकल्प यात्रा कर रहे हैं। बता दें कि बाबूलाल 17 अगस्त 2023 से 40 दिनों की संकल्प यात्रा पर रहेंगे। प्रेस वार्ता से पूर्व उन्होंने विधानसभा परिसर स्थित भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए नमन किया। प्रदेश कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि आज Jharkhand निर्माता एवं देश के महान विभूति अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि है। कहा कि अटल जी ने Jharkhand अलग राज्य देकर राज्य की जनभावनाओं को सम्मान दिया था। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर 15 नवंबर 2000 को Jharkhand अलग राज्य का गठन अटल जी की देन है। Jharkhand का शाकाहारी मटन रुंगड़ा। Jharkhand में वेज मटन के नाम से प्रसिद्ध रुंगड़ा के लोग दीवाने हैं। इसके खाने से स्वास्थ्य लाभ तो मिलता ही है, इसके साथ ही ये स्वादिष्ट भी होता है। खाने में इसका टेस्ट मटन से कम नहीं होता, इसलिए लोग इसे शाकाहारी मटन भी कहते हैं। बता दें, कई मान्यताओं के कारण कई लोग सावन में नॉनवेज खाने से परहेज करते हैं। हालांकि इस दौरान इसकी कमी को पूरा करने के लिए कटहल खाना पसंद करते हैं। लेकिन Jharkhand में रुंगड़ा मशरूम की बात ही अलग है। रुंगड़ा जंगलों के बीच मिलने वाली सब्जी है जो बारिश के मौसम में सखुआ के पेड़ के नीचे उगती है। Jharkhand वासी इसे रुंगड़ा मशरूम कहते हैं। यह बारिश के मौसम में ही होता है। वैज्ञानिक इसे एक फंगस के रूप में बताते हैं जो सखुआ के पेड़ के नीचे बारिश के मौसम में अपने आप उग आते हैं। राहुल गांधी को Jharkhand हाई कोर्ट से मिली राहत। मोदी सरनेम केस में राहुल गांधी को Jharkhand हाई कोर्ट से राहत मिली है। जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने राहुल गांधी को निचली अदालत में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने के आदेश को निरस्त कर दिया है। अब उनकी ओर से अधिवक्ता निचली अदालत में उपस्थित हो सकेंगे। इस संबंध में राहुल की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। अदालत ने उक्त आदेश को चुनौती दी गई थी। बता दें कि लोकसभा चुनाव के दौरान राहुल गांधी ने मोदी सरनेम को लेकर टिप्पणी की थी। इसके खिलाफ प्रदीप मोदी ने निचली अदालत में शिकायत वाद दर्ज कराया है।
ईडी सीबीआई है नीम करेला, सीएम को समन पर भड़के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी की तरफ से समन भेजे जाने के बाद राजनीतिक माहौल गर्म है। केंद्रीय जांच एजेंसी ने Ranchi में हुए जमीन घोटाले के सिलसिले में उनसे पूछताछ करना चाहती है। मुख्यमंत्री को 14 अगस्त को तलब किया गया था, लेकिन वह नहीं पहुंचे। सीएम सोरेन ने इसे उनके खिलाफ एक राजनीतिक साजिश रची जा रही है। बता दें, इसी बीच प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री ने ईडी को लेकर एक चौंकाने वाला बयान दिया है। इसमें उन्होंने ईडी, सीबीआई और आयकर विभाग की तुलना करेला, नीम और कुटकी से की है। हाल ही में उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है, Jharkhand के लिए राजनीतिक स्वास्थ्य अच्छा है क्योंकि हम जितना करेला, नीम और कुटकी का जूस पी रहे हैं, इसका मतलब ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स से है, उतना हम मजबूत हो रहे हैं, उतना हम सशक्त भी हो रहे हैं, उतना हमारा इरादा बुलंद हो रहा है, उतना हमारे लड़ने की क्षमता, दक्षता बढ़ रही है। आरएसएस के विद्या भारती स्कूल में पढ़ते हैं चौंसठ हजार मुस्लिम बच्चे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की विचारधारा से प्रभावित विद्या भारती के सरस्वती विद्या मंदिर के नाम से पूरे देश में संचालित स्कूलों में भी अभी चौंसठ हजार मुस्लिम और दस हजार ईसाई बच्चे पढ़ रहे हैं। दर्जनों शिक्षक भी मुस्लिम हैं। अभी पूरे देश में बारह हज़ार पाँच सौ औपचारिक और बारह हज़ार अनौपचारिक विद्यालय चल रहे हैं। उस संस्था के अखिल भारतीय महामंत्री अविनाश भटनागर दो दिनों के प्रवास पर Ranchi आए हुए हैं। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार की नई शिक्षा नीति को लागू करने के लिए उनके विद्यालय पूरी तरह से तैयार है। जंगल में मशरूम लेने गए शख्स पर भालू ने किया हमला। सिंहभूम जिला के कुमारडुंगी थाना क्षेत्र अंतर्गत छोटा राय कमन पंचायत के उड़ुंदा गांव में बुधवार के दिन मशरूम चुनने जंगल गए व्यक्ति पर जंगली भालू ने हमला कर नोच खरोच कर दिया है। इससे 45 वर्षीय सुखलाल बिरुआ की स्थिति काफ़ी गंभीर बनी हुई है। उसके दाहिने ओर के चेहरे को भालू ने बुरी तरह से नोच डाला। स्थिति गंभीर होने के कारण सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कुमारडुंगी में प्राथमिक उपचार के बाद उसे उचित इलाज के लिए चाईबासा सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। घटना के बारे में पूछने पर सुखलाल बेरुआ बताते हैं कि बुधवार के दिन सुबह आठ बजे जंगल किनारे स्थित खेतों में पानी बंद करने गया था। वहां पानी बंद करने के बाद उसे खेत के सामने सटे झाड़ी में कुछ मशरूम मिले, उसे उठाने लगा। पाकुड़ में ट्रैक्टर बाइक में जोरदार टक्कर, तीन की मौत। पाकुड़ के अमड़ापाड़ा थाना क्षेत्र के गोविंदपुर साहेबगंज हाईवे पर छोटा पहाड़पुर गांव के समीप मंगलवार की देर शाम ट्रैक्टर व बाइक में जोरदार भिड़ंत हो गई। इसमें अमड़ाडीह गांव निवासी पैंसठ वर्षीय हरिदास मुर्मू, अठारह वर्षीय नींबू लाल सोरेन व पच्चीस वर्षीय रूबीलाल मुर्मू की मौत हो गई। थाना प्रभारी गोपाल कृष्ण यादव दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जांच की। घटना के बाद चालक पुलिस को चकमा देकर ट्रैक्टर लेकर फरार हो गया। दुर्घटनाग्रस्त बाइक को जब्त किया गया है। ट्रैक्टर dumka के गोपी कांदर थाना क्षेत्र के कुचिंद्रा गांव का बताया जा रहा है। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। फाइलेरिया खत्म करने के लिए Jharkhand में घर घर दी जा रही दवाएं। Jharkhand के नौ जिलों में फाइलेरिया उन्मूलन के लिए मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन यानी सर्वजन दवा सेवन अभियान चलाया जा रहा है। 16 अगस्त से घर घर जाकर लोगों को फाइलेरिया रोधी दवा का सेवन कराया जा रहा है। यह अभियान 25 जुलाई तक चलेगा। बता दें कि अभियान की शुरुआत 10 अगस्त को हुई थी। इसके तहत स्वास्थ्य विभाग की टीम 14 अगस्त तक बूथ पर दवा दी गई। आज से घर घर जाकर दवा का सेवन कराया जा रहा है। धन्यवाद।